अधनों में अब घर हैंसल में एक टोपिक टोटें gua सेला कर्ण करना है और भी था युक्त परोली औरते पली प्रूल कि मि 可以 कम्लीन डि़िसीवल करने को सबसे पहले तो इम भर और हम ले लेगे जैसे अगर हम देखें कि थी डिजिट का गेटेस्ट अन डिजिट नमबर कितना होता है 999999999 और इसमें से हमें क्या है कि वो completely divisible by another number हमें find out करना है तो जो इसको minus करेंगे वो remainder को minus करेंगे तो हमें completely divisible number आ जाएगा और अगर हमें least 10 डिजिट नमबर exactly divisible by a divisible अगर हमें find out करना है कि least 10 डिजिट नमबर find out करना है तो इसे हम find out क्यासे कर सकते हैं सबसे पहले तो least नमबर find out करेंगे least 10 डिजिट नमबर कौन सा है तो जैसे 3 डिजिट का लें तो least 10 डिजिट नमबर है 100 तो उसमें least 10 डिजिट नमबर में वो add करेंगे divisible minus remainder यानि हमें अगर least 10 डिजिट नमबर find out करना है that is completely divisible by another number तो उसमें least 10 डिजिट नमबर में उसमें से add करेंगे divisible minus remainder जैसे कि अगर हमें find तो इस condition में हम क्या करेंगे जैसे कि हमें find out करना है कि list 10 डिजिट नमबर है वो 13 से divisible है तो वो number अगर हमें find out करना है तो 100 list 10 डिजिट नमबर है उसे हम ले लेंगे जैसे 3 डिजिट वाला अगर हमें find out करना है तो 3 डिजिट वाला list डिजिट नमबर है वो 100 है 100 को डिवाइड करेंगे तो इसमें remainder है वो 9 आया तो remainder 9 को तो जो number हमें करना है find out वो divisor minus remainder यानि यह add करेंगे तो यह 100 प्लस 13 माइनस 9 104 तो 104 है वो completely divisor by 13 तो यहाँ पे हमें तो जो रहें के वो list डिजिट नमबर क्या होगा जो exactly divisor by है division D तो यहाँ पे answer होगा 104 और अगर जो अपन का वो greatest end digit नमबर find out करना था greatest end digit नमबर कैसे find out करेंगे तो उसमें से remainder minus कर रहे थे हम तो जैसे अगर हमें 3 digit का greatest end digit नमबर find out करना है जो के 13 से divisible है तो इस condition में 999 यह greatest end digit नमबर हो गया इसको divide करेंगे इस condition में जो remainder आ रहा है वो 11 आ रहा है और remainder को minus करते हैं और remainder को minus करते हैं 989 है that is completely divisible y 988 is completely divisible y 13 तो हमारा answer हो गया 988 यानि कि अब हमारे पास greatest end digit के लिए तो हम remainder को minus करते हैं और least end digit के लिए हम division minus remainder को add करते हैं यह हमारे पास method हो गया इसके साथ मैं lecture को सब्सक्राइब कर रहा हूँ अगर आपको पसंद आया दोस्तों तो इसे subscribe कीजिए आगे मैं जारी रखूँगा अच्पाब और सांव